गुंगरू गुरू की आवास सुनाई थे दिन ज़िए चम चम कोई बोलेगा तुम मेरे पिछले जनम के प्रेम हो मैं तुम्हें लेने आई हूँ अच्छा एक चीज देखें भूत हमेशा महिलाएं बनती है पूरूस भूत बनता जी इसी जनम में भूत है उसको के आगले ज सेंट रखे हुए है ब्रेन और जब से हम पैदा हुए है तब से हमारी बोडी को कंट्रोल करने का काम कोन करता है ब्रेन ही कंट्रोल करता है दूसरा कोई हमें कंट्रोल नहीं करता है तो में कंट्रोलिंग का काम कोन करेगा ब्रेन करता है उसके बाद ये रहा इस्पाइनल क कब बिन कीका काम काम पर्वки दिन किशचय कर रख प्रॉंक करें स्कीडियार औरfach को Шक्या'd कि सबस्क्राइब करें तो हमारे body को control कौन करने रहता है, spinal cord, अब spinal cord को कुछ अच्छा experience नहीं है, body को control कैसे करना है, जैसे, माली जी यह marker है, ठीक है, यहाँ पर, तो हमारे brain में है आपका seri bram, जिसको पता है कि इस marker का weight बहुत कम है, तो यह उतना ही सकती का आदेश देगा कि भईया, आराम से उठा लोर, समझ्या गया, लेकिन अगर बाल्टी से भारा पानी है, मतलब किसी बाल्टी में पानी भारा हुआ, तो हमारा आख देखेगा, तो seri bram, बोल देगा रहे, बकलोल, पूरा भार पानी है, तेजी से उठाओ, तो उसको तेजी से उठाना पड़ेगा, लेकिन यह सब च जैसे brain बीजी हुआ, spinal cord को कहा, spinal cord 31 जोड़ी नसो को कहा, सब लोग ready हो जाओ, कुछ नहीं होना चाहिए, कुछ नहीं होना चाहिए, एकदम alert mode पर हमला हो सकता है, पूरा, अब brain किसी को सोच रहा है, कितना सुन्दर थी, ये थी, ऐसे करके सोच रहा है, अब पूरे body को control को रखा है आपका, spinal cord, तब तक पीछे से आपका कोई मितर आगे कहता है, भो, आप डर जाते हैं इसे, क्यों डर जाते हैं, रीजन समझ ये क्या है, कि brain उस समय बीजी था, सम्हालने की जिमेदारी spinal cord की थी, और spinal cord ने अपने 31 जोड़ी नसो को alert mood पर रखा था, जैसे भो बोल भी आपके सामने से कोई आके कहेगा, भो, तो आप नहीं डरेंगे, क्योंकि आपका brain एकदम adjust कर रहा है, भो बोलेगा, लेकिन जब कभी आपका brain दूसरे ओर होता है, और आपकी body का control का take over, spinal cord ले रखा है, तो चोंग जाते हैं आप लोग, जानवरों के पास भी दिमाग हो प्रावलम हो गया था, डॉक्तर सुईदिया गाय तुडा के भाग गई, और पहली बार गई थी वो जानवरों के पालते हैं, और इतना तकलीफ लगती है कि उसे साड़क पर छोड़ देते हैं, वेचरी प्लास्टिक खा के मर जाती है, लेकिन इतनी वाफादार होती है, कि दिन में घूम फिर के आती है, असाम को अपने मालिक के पास आ जाती है, और वेचरा दू लेता है, वहीं चली आती है, तो जानवरों के पास भी सेरी ब्रहम होता है, स्पाइनल कॉड होता है, जानवरों के पास भी पटाका फोड़ियेगा, तो भी चौक जाती है, सब प्राणों से मिलता जुलता रहता है। बंदर का आपका भी जाएगा ना हम आपको बताते हैं। बिहार में राजगीर जहां महात्मा बुद्ध ने मुद्ध के लिए प्रसीद है सांतीस तूप है। बंदरों को देखेगा ना आपके हाथ से ना वो खीच लेते हैं सब में पेपसी अखोल के आदमी की तरह पी जाते हैं से। उनकी यादास अच्छी है वो दूसरे को देखके कर लेते हैं। तो जानवर भी होते हैं सांता है। तो ये बाहर से ना काट रहा है हाथ काट रहा है तो दर्द करेगा कून बताएगा बाहरी चोट को थैलेमस बताता है थैलेमस कून बताता है थैलेमस और अंदर से दरत कर रहा है तो हाइपो थैलेमस जैसे अंदर से पेट दरत कर रहा है तो हाइपो थैलेमस करेगा रही है सोचुरा पेटवा दुखा रहा है और कोई पेटवा पे एक फाइट मार दिया तो थैलेमस कहा है कि सोचुरा मार रहा है दुखा नहीं रहा है मार रहा है तो एक भात बताओ भाई इपेट के पास से यह जानकारी पेटवा के पास से यह जानकारी आई खोपडिया को दिया ब्रेन के पास भेज़ दिया और ब्रेन डिसाइड करेगा कि यह अंदर का दरध है कि बाहर का दरध है इसलिए डॉक्टर जब ओपरेशन करता है न? आपरेशन करेगा तू आज कल डॉक्टर वा क्या करता है न? इस पाइनल कॉड होए में एको सूई लगा देता है देख़े की movie देखे हैं उसमें permanent तूर देता है उसका यहां से connection कुछ देर के लिए fault कर देता है यह वो injection मारेगा connection खतम अब आप इधर cut put कुचू कर दिए उसको कोई असर नहीं करने वाला है तो आज कल जो operation किये जाते हैं वो spinal cord में injection देकर कर दिया जाता है जिससे कि आपके brain तक यहां से जानकारी नहीं पहुंच भाती है इसलिए आप देख रहे हैं कि brain सही है लेकिन brain के लिए जरूरी spinal cord है तो आज जो भी operation किये जाते है जो delivery का operation होता है बच्चे के लिए तो कोई महिला अगर वती है तो होस में रहती है बती आते होती आती रहती है यहां से काट दिया है उसके चीर के सामने बच्चा निकल के देखा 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 लेको जो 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 रोएगा वहाँ पर सहीं अकेले हम ही थे अब उसे उसरा डर लगने लगा और रात में अचानक दरवाजा कोई ऐसे चूँ चूँ आवाज आने लगा तो जो हम बहुत डर गयते हैं अरे ग्रेजुएशन फस्ट इयर का स्टुडेंट कितना दिमागे रहता है उसके पाद डर अल रहता है डर गये ए चेहरे पिछले जनम के प्रेम हो तुमें लेने आई हूँ अचाओ एक चीज देखें भूत हमेशा महिलाएं बनती है, पूरूस भूत बनता है जी, उसी जनम में भूत है, उसको के आगले जनम में भूत थोड़े बनाएं, समझी है, अची डर लगने लगेगा, तो ऐसी घटनाओं को सेंपेथेटिक करते हैं, हमको मेन कारण क्या था, सब्सक्राइब डर लगा, लेकिन इस डर लगने से अखिया काहे चोड़ा हो गया, मुहा सूग गया, पसीना आने लगा, रोंगते खड़े हो गया, सरीर का अपने लगता है, कौन कर रहा है, पता ही नी चलता है, ब्रेन कर रहा है, कि ब्रेन से निकलने वाली 12 नसे कर रही है, कि ब्रेन से निकलने वा और दरवाजा कोई खट खटाएगा खोलो तुम्हें मैं लेने आई हूँ यह मराज की बती जी हूँ मैं खोलिएगा उसको तो कहेंगे दूर से सुरी तो हमरी वाली है रे तब आपका मन इदम हरिहरा आजाएगा हाँ हमरी वाली आई है मिलने के लिए तब आप रिलेक्स हो तो उसे कहते हैं पारा सिंपेथेटिक यानि पारा अनुकम्पी है अब जो जो घटनाए हुई थी सब नार्मल हो जाएगा और खिया किया था नार्मल हो जाएगा अज जो मुहा सुख गया था अब मुशकराने लगेगा अब भीटो भीटो हुस्टल में कोई नहीं है बटबटबटबटबटबट